पंडित बद्री प्रसाद हर हर बोल और पूरा फार्मूला को कर दो गोल। हाँ जय हिंद दोस्तों, नमस्कार, प्रणाम। तो दोस्तों आप सभी के बीच मैं आज प्यारा सा जो है ना बहुत अच्छा चैप्टर त्रिकोणमिति को लाया हूं। तो दोस्तों आप सभी के बीच जो है ना त्रिकोणमिति जो पढ़ाने वाला बिल्कुल बेसिक लेवल से, आप थंबनेल देख के समझ में आ गया हो गया जो है ना बेसिक लेवल से आज हम लोग त्रिकोणमिति पढ़ने वाले हैं। तो दोस्तों हम लोग त्रिकोणमिति में क्या क्या इस वीडियो के माध्यम से पढ़ने वाले हैं, इस वीडियो के माध्यम से हम लोग पढ़ने वाले हैं क्या, आपको 8.1 का जितने भी बेसिक होते हैं उसको पूरा बता दूंगा, उसके बाद एक से दो मैथ में बता दूंगा ताकि आपको जो है ना बहुत आसानी होगा जो है ना समझने में। तो दोस्तों बिना हम लोग समय गंवाए ही जो है ना स्टार्ट करते हैं और आपको जो है ना बिल्कुल मजा आएगा और शुरू से लेके अंत तक देख के जाइएगा और जबरदस्त लगेगा, मजा आएगा भाई साहब, मैं कसम से बोल रहा हूँ, ठीक है। तो इसीलिए आप अगर zero level से सीखना चाहते हैं तो यह वीडियो आपके लिए है। <clears throat> तो चलिए दोस्तों मैं जो है ना आ, त्रिकोणमिति, त्रिकोण जो है ना देख देखिए यहाँ क्या होता है, <clears throat> एक इसका मतलब होता है ट्राई और इसका मतलब होता है जी ओ एन ओ गोनो और इसका मतलब होता है M E T R O N metron. Tri का मतलब होता है मेरे दोस्त तीन, और गोनो का मतलब होता है कोण और मैट्रोन का मतलब होता है मापना। क्या होता है जल्दी से मेरे भाई साहब बोल दो। तीन कोणों की मापने की अध्ययन को ही त्रिकोणमिति कहते हैं, समझ आया? तीन कोण को मापने, तीन कोण तथा तीन भुजाओं को मापने की अध्ययन को ही क्या कहा जाता है मेरे भाई साहब, त्रिकोणमिति कहा जाता है। अब आगे मैं बढ़ रहा हूं, <clears throat> आगे सकते हैं। तो एट फास्ट हम लोग को जो है ना पाइथागोरस प्रमेय समझना होगा। क्या समझना होगा मेरे दोस्त? पाइथागोरस प्रमेय समझना होगा। तो पाइथागोरस प्रमेय क्या होता है? पाइथागोरस समझने से पहले आप जो है ना इसको समझो, राइट एंगल। चलो अब यहाँ राइट एंगल ट्रायंगल बन चुका है। मैं इसका नाम दे दे रहा हूं, मैं इसका नाम दे रहा हूं क्या, इसका नाम दे रहा हूं ए, इसका नाम दे रहा हूं बी, इसका नाम दे रहा हूं सी, ठीक है। अब मेरा बात ध्यान से सुनना। अब हम लोग जो है ना क्या इसको बोलते हैं परपेंडिकुलर, परपेंडिकुलर जिसको बोलते हैं लंब। क्या बोलेंगे जल्दी से मेरे बोलो, जो है ना लंब। इसको बोलते हैं कर्ण, कर्ण का मतलब होता है हाइपोटेनियस, हाइपोटेनियस, ठीक है। हाइपोटेनियस का मतलब होता है कर्ण। अब जो है ना मेरे भाई साहब इसको एस से सूचित करते हैं, इसको पी से सूचित करते हैं। सर ई हो गया आपका बेस, बेस, बेस का मतलब होता है आधार। क्या होता है मेरे भाई साहब? आधार, ठीक है। अब ध्यान से देखना मेरे भाई साहब, ठीक है, आपको समझ में आ गया सर कर्ण मतलब 90 डिग्री के सामने की भुजा को हम लोग क्या बोलते हैं? कर्ण, ठीक है। अब आधार किसको बोलते हैं भाई साहब? तो <clears throat> जिस कोण के बारे में जिक्र किया जाए, जिस कोण के बारे में जिक्र किया जाए उसके सामने के भुजा को लंब यानी कि परपेंडिकुलर बोलते हैं, ठीक है। परपेंडिकुलर जिसके सामने, जिस कोण के बारे में, इस कोण के बारे में जिक्र कर रहा है, इसके सामने की यह भुजा जो होगा ना, इसी को बोलते हैं लंब, ठीक है। तो आधार एक 90 डिग्री की सामने की भुजा को कहेंगे कर्ण, 90 डिग्री की सामने की भुजा को कहेंगे कर्ण। लंब किसको बोलते हैं? तो जिन जिस कोण के बारे में कहा जाए उसका सामने की भुजा को लंब कहते हैं। तो भाई साहब ये बेचारा बच गया आधार, तो जो ना जिसके बारे में कुछ ना कहा जाए वो है आधार। समझ में आ गया? अब देखो पाइथागोरस ने क्या कहा था, ठीक है। पाइथागोरस कहा था क्या? कर्ण का वर्ग, कर्ण का वर्ग अन्य दो भुजाओं के वर्गों के योगफल के बराबर होता है, ठीक है। तो अन्य दो भुजाओं के जो है ना, अन्य दो भुजाओं के वर्गों के योगफल के बराबर होता है। तो जो है ना क्या होता है, तो जो है ना अन्य दो भुजाओं यानी अन्य दो भुजाओं के वर्गों के योगफल के बराबर होता है, यानी कि आप कह सकते हो सर एच स्क्वायर बराबर पी स्क्वायर और प्लस बी स्क्वायर। हाँ, एच स्क्वायर बराबर P square plus B square, अगर आप समझ पा रहे हो तब। हाँ, तो एच स्क्वायर बराबर P square plus B square, समझ में आ गया क्या? चलो एच स्क्वायर। अब इससे मैं दो फार्मूला निकाल रहा हूं, क्या दो फार्मूला निकाल रहा हूं? तो देखो मेरे दोस्त, एक फार्मूला इधर निकल के आएगा, एक फार्मूला एच स्क्वायर बराबर हम क्या लिखने जा रहे हैं, ध्यान से सुनना, ठीक है। तो सर पी स्क्वायर बराबर क्या होगा? तो पी स्क्वायर बराबर हो जाएगा, बी को इस पार लेके आ जाएंगे तो एच स्क्वायर माइनस जो है ना बी स्क्वायर, एक फार्मूला हमारा बन गया। और दूसरा फार्मूला क्या हो जाएगा सर, बी स्क्वायर बराबर क्या हो जाएगा, तो पी को इस पार भेज देंगे, पी को इस पार भेज देंगे तो सर एच स्क्वायर यानी बी स्क्वायर बराबर कितना बराबर, बी स्क्वायर बराबर हो जाएगा एच स्क्वायर माइनस तो सर पी स्क्वायर। चलो भाई साहब दोनों का मैं काम कर दे रहा हूं, इसका हो गया। अब फिर से मैं एक फिगर ले रहा इसका, हाँ शेप ले रहा हूं और इसको यहां से मैं दे रहा हूं, समझ में आया क्या? आपका ई फार्मूला यानी ई वाला फार्मूला बनके तैयार हो गया। तो मैं क्या बोला जो ना, कर्ण का स्क्वायर बराबर लंब का स्क्वायर प्लस आधार का स्क्वायर, इतना बात आपको ध्यान में रखना होगा, ठीक है। अब एच स्क्वायर बराबर पी स्क्वायर अब प्लस बी स्क्वायर होता है, किसका, पाइथागोरस थ्योरम कह रहा है, ठीक है। अब देखो मेरे दोस्त मैं आगे बढ़ रहा हूं। अब यहां जो है ना त्रिकोणमिति के, ट्री Trigonometry के छह फलन फलन होते हैं। मेरे भाई साहब कितने फलन होते हैं? तो सर त्रिकोणमिति के छह फलन होते हैं। क्या क्या? तो सबसे पहला होता है सर साइन। साइन का पूरा नाम क्या होता है मेरे जो है ना भाई? तो सर साइन का होता है पूरा नाम एस आई एन ई। दूसरा क्या होता है sir? C O S cos. Cos का पूरा नाम होता है C O S I N E cosine. तीसरा क्या होता है सर? टेंजेंट। टेन, टेन का पूरा नाम क्या होता है? Tangent, T A N G E N T tangent. उसके बाद चौथा साइन का कॉसेक होता है, C O S E C cosec. Cosec का क्या होता है सर? तो जो है ना C O S E C A N T cosecant. उसके बाद सेक का होता है मेरे भाई सेक। सेक का क्या होता है पूरा नाम sir? Secant, S E C sec A N T secant. उसके बाद C O T cot. Cot का क्या होता है? C O T A N G E N T cotangent. समझ में आया? तो sine cos tan cosec sec cot, बस आपको ध्यान कैसे देना होगा, sine cos tan cosec sec cot. Okay, sine sine cos tan cosec sec cot, sine cos tan cosec sec cot, sine cos tan cosec sec cot, sine cos tan cosec sec cot. ठीक है, तो आप तीन बार पांच बार बोलोगे ना आपको याद हो जाएगा। चलो अब भाई साहब आगे मैं बढ़ रहा हूं। तो जो है ना रिवर्स, रिवर्स, रिवर्स फार्मूला में मैं आ रहा हूं। तो रिवर्स फार्मूला क्या हो जाएगा? तो सर साइन जो होता है किसका रिवर्स होता है? तो साइन किसका रिवर्स होता है और कौन किसका रिवर्स होता है? Sine C O S E C cosec का रिवर्स होता है। कॉस सर किसका रिवर्स होता है? तो कॉस होता है सर सेक का रिवर्स। किसका? तो सेक का रिवर्स होता है। ठीक है, टेन किसका उल्टा होता है मेरे दोस्त? तो जो है ना T A N tan, tan होता है कॉट का। किसका होता है? तो सी ओ टी कॉट का होता है। तो आप ध्यान में रख पाओगे क्या मेरे दोस्त? साइन, साइन का रिवर्स क्या हो गया? कॉसेक, और कॉस का रिवर्स हो गया सेक, टेन का रिवर्स हो गया कॉट। समझ में आ गया? अब देखो मेरे दोस्त मैं आगे फिर से बढ़ रहा हूं। तो अब इतना बात हो गया sine cos tan cosec sec cot. अब फार्मूला, फार्मूला मेरे दोस्त क्या? तो फार्मूला, फार्मूला क्या है? तो रिवर्स जो है ना, देखो फार्मूला का मैं बात कर रहा हूं तो फार्मूला हो जाएगा, इसको समझ लो थीटा, साइन थीटा बराबर क्या होता है? पी बटे एच। ओके, पी बटे एच। दूसरा नंबर में क्या होता है सर? तो होता है cos, cos theta. Cos theta बराबर क्या होता है? बी बटे एच।
तीसरा नंबर में क्या होता है मेरे दोस्त, तीसरा नंबर में क्या होता है, तो सर कॉट जो है ना टेन थीटा होता है, टेन थीटा। तो टेन थीटा बराबर क्या होगा सर, तो टेन थीटा बराबर हो जाएगा आपका पी बट्टे बी। समझ में आ गया क्या, <clears throat> टेन थीटा बराबर पी बट्टे बी। अब मैं बताया था आपको इसका रिवर्स क्या है, इसका रिवर्स क्या है। तो साइन का उल्टा बताए थे जो है ना सर कॉसेक होता है, C O S E C, cosec theta, ठीक है। कॉसेक थीटा का फार्मूला क्या होता है गुरुजी, तो सर कॉसेक थीटा का जो है ना जब साइन थीटा बराबर पी बटे एच, तो ओकर पलटी मार दीजिए तो एच बटे पी हो जाएगा भाई साहब, एच बटे पी। और इसका क्या हो जाएगा, तो सर इसका हो जाएगा जो है ना कॉस का, तो अब जो है ना यहाँ हो जाएगा सेक, सेक थीटा का हो जाएगा आपका कितना, तो एच बटे बी मेरे दोस्त, एच बटे बी। अब क्या करोगे सर, तो अब यहाँ कॉट थीटा लगाऊंगा, सी ओ टी, कॉट थीटा बराबर क्या होगा, तो सर कॉट थीटा बराबर आपका हो जाएगा बी बटे बी बटे पी। अब मेरे दोस्त आपका काम यहां से हो गया। अब 8.1 जो है ना आपका बिल्कुल आराम से बन जाएगा। तो क्या कहे मैंने, अब थोड़ा सा एक टेक्निक से इसको याद रखो। सर टेक्निक बता दीजिए, मुझे समझ में नहीं आ रहा टेक्निक कैसे लगाऊं ना, तो टेक्निक आज मैं बता रहा हूं, ठीक है। टेक्निक मैं आपको बता रहा हूं, टेक्निक मैं बताने जा रहा हूं, टेक्निक में बताने आपको क्या जा रहा हूं, जरा ध्यान से सुनिएगा, ठीक है। तो अब टेक्निक बताने जा रहा हूं क्या सर, जो है ना बोल दीजिए सर पंडित, पंडित बद्री प्रसाद हर हर बोल, पंडित बद्री प्रसाद हर हर बोल, और पूरा फार्मूला को कर दो गोल। हाँ, पंडित बद्री प्रसाद हर हर बोल और पूरा फार्मूला रेशियो को कर दो गोल। आ जाओ। तो मैंने क्या बोला, पंडित बद्री प्रसाद हर हर बोल। तो भाई साहब <clears throat> देखो ये दोनों से मिलके क्या बना भाई साहब, तो सर ये दोनों से मिलके पी बटे एच, पी बटे एच साइन थीटा का काम हो गया। दूसरा में क्या होता है कॉस, कॉस किससे किससे मिलके बना सर, बी बटे एच, बी बटे एच, बी बटे एच, बी बटे एच, बी बटे एच।
बी बटे एच बन गया, ठीक है। अब तीसरा में क्या, पी बटे बी, पी बटे बी, पी बटे बी किसमें है, तो क्या कहोगे सर, पी बटे बी, जो है ना। तो अब देखो मेरे दोस्त, अगर साइन का याद हो गया तो उसका पलटी मार देंगे, कॉसेक का याद हो गया, कॉस का अगर याद, कॉस का अगर याद हो गया तो कॉस का अगला को पलटी मार देंगे, सेक हो जाएगा, एच बटे बी खत्म हो गया। टेन का पी बटे बी पलटी मार देंगे, कॉट हो गया। तो आपको ध्यान रखना है पंडित बद्री प्रसाद हर हर बोल, ठीक है, पंडित बद्री प्रसाद हर हर बोल, बस पूरा फार्मूला आपका जो है ना। तो मेरे प्यारे दोस्तों अब देखो इस जो है रेशियो फार्मूला आपका खत्म, ठीक है। अब मैं आऊंगा क्वेश्चन सेक्शन में, तो मैं आज जो है ना कह रहा हूँ जो आज के लिए या वीडियो के लिए इतना ही, ठीक है। और क्वेश्चन सेक्शन में मैं जैसे आऊँगा तो जो है ना उसके लिए अलग से फिर एक वीडियो जरूर बना के लाऊंगा, ठीक है। तो मेरे प्यारे दोस्तों आज के लिए इस वीडियो में इतना ही तक, ठीक है। क्वेश्चन सेक्शन के लिए मैं जरूर जो है ना जरूर से जरूर जो है ना आपके लिए दूसरे वीडियो बना के लाऊंगा। तो मुझे दीजिए इस वीडियो में इतना तक ही इजाज़त, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा लगा होगा तो अपने दोस्तों को ज़रूर बताइएगा। यह 8.1 का थोड़ा सा थ्योरी था जो आपको ख़त्म हुआ। नमस्कार, प्रणाम, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। इसी तरह से जोश और प्यार बनाए रखिए। धन्यवाद।